नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Computer या फिर Laptop पे password लगा सकते हो ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी आपके Computer को कोई ऑन करेगा तो उसको password एंटर करना पड़ेगा, तभी आपका Computer या फिर Laptop ऑन होगा। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हो कि आप अपने Computer या फिर Laptop पे कैसे password लगा सकते हो तो इस video को आप लास्ट तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों video शुरू करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए, मेरा नाम है उन्नत और आप देख रहे हैं TechnicalUnnat YouTube channel. So let's start. तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड पे विंडोज़ प्लस आर प्रेस करना है। विंडोज़ प्लस आर प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपके पास रन कमांड ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे लिखना है कंट्रोल पैनल। जी हाँ, आपको लिखना है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल लिखने के बाद आपको एंटर कर देना है। तो एंटर करने के बाद यहाँ पे आपके पास कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे सेकंड में एक ऑप्शन मिलता है user accounts and family safety, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट में ये एक ऑप्शन मिलता है यूज़र अकाउंट्स का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको और एक ऑप्शन मिलता है create a password for your account, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना password टाइप करने को कहा जाएगा, तो आप यहाँ पे अपना password रख लीजिएगा। देन यहाँ पे आपको मिलता है कंफर्म न्यू password, यानी कि जो आपने फर्स्ट में password दिया है उसी को आपको यहाँ पे भी देना है। उसके बाद password एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है टाइप ए password हिंट। अगर आप हिंट वगैरह देना चाहते हो तो आप यहाँ पे दे सकते हो। तो हिंट आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा, हिंट नहीं नहीं भी देने से चलेगा। तो हम यहाँ पे हिंट दे दिए हैं, हिंट रखे हैं हम यूट्यूब। देन हिंट वगैरह देने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट password पे क्लिक करना है। क्रिएट password पे क्लिक करने के बाद आपका जो password है वो लग जाएगा, यानी कि नेक्स्ट टाइम आपके Computer को आप जब भी ओपन करना चाहोगे तो आपको फर्स्ट password एंटर करना पड़ेगा। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप password कैसे रिमूव कर सकते हो, यानी कि जो आपने password लगाया उसे आप हटा कैसे सकते हो। तो हटाने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है रिमूव योर password का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना password एंटर करने को कहा जाएगा, यानी कि जो आपका पीसी या फिर Laptop का जो password है उसको आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। तो हमने यहाँ पे password एंटर कर दिया है, देन हमें एंटर कर देना होगा, एंटर के बटन पे क्लिक कर देना होगा। तो सक्सेसफुली अब हमारा password जो है वो रिमूव हो चुका है। तो दोस्तों आई होप मैं आपको अच्छे से समझा पाया हूँ। अगर आपको ये video अच्छी लगी तो video को LIKE कर देना और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर BELL ICON को प्रेस कर देना ताकि आपको इसी टाइप के वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video पे, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।